ये पब्लिक है ये सब जानती है रीवा दर्शन के खास प्रोग्राम में हमारे साथ इस्टूडियो में मौजूद है विजय विश्यकर्मा कुछ खास मेहमालों के साथ तो आएए चलते हैं विजय के पास और जानते हैं वो पब्लिक के लिए क्या खास लेकर आएं हैं नमस्कार आप देख रहे हैं रीवा दर्शन और मैं हूँ आपके साथ विजय विश्यकर्मा रीवा दर्शन की इस खास प्रेसकस ये पब्लिक है सब जानती है आज इस एपिसोड को आज फिर आपके बीच हम लेकर आए हैं और इसमें आज हम बात करेंगे आचार सहिता और व अचार सहिता प्रभाव साली हो गई आचार सहिता कल तीन बजे से पूरे प्रदेश में प्रवाव साली हो गई है और उसको लेकर यहां जो होडिंग बैदा और प्रचार सामग्मिया थी उनको निकाला गया है और लगातार यहां में मिर्वाचन आयो उस पर नजर बनाए गए हैं आई जानते हैं अजे जी से कि इसका क्या असर होगा अब किस तरह से प्रसासन औ और यहां पर कानून ब्यवस्था को लेकर हल्चने तेज होंगी कि इसमें केन सर्कार का यह बड़ा दखा रहें और चुनाया उकर कहीं कहीं निष्चत रूप से अगर चुनाया तब तो सही मायने में रिसल्ट आएंगे अन्यता आप देखी रहें पिछले चुनाया आपको अग्मी लिखता रहता है लेकिन कोश भी कानौन से नहीं हो पा होंगी जो इस छेत में प्रभाड ना लिए देखिए विजा जी आदर्स आचार संगीता चुनाव आयोग ने लगाया है और सभी दलों को चुनाव आयोग पर भरोशा करना पड़ेगा बिविन दलों के लोग अभी चुनाव आयोग पर भी कई सवाल या निशान उठाएं हैं लेकिन अंतरता है केंद्र में और राज्य में और जिले में जिलाने वाचा नभिकारी जो करेंगे उसका विरोध तो किया जा सकता है लेकिन भरोशा सभी दलों को रखना पड़ेग करने के लिए पूरी तरह प्रयाजरत रहेंगे लेकिन जो इस चितियां बन रही है आरों पत्यारोपों का दौर रीवा में पूर्वववत चलेगा मुझे ऐसा निभाई दे रहा है अजय जी आप बताईए कि आपकी पार्टी यहांपर किस तरह से आचार सहिता का पालन करेगी और क्या आप किस तरह से उसको करना चाहेंगे कि आप प्रचार भी हो और आपकी पार्टी की नीतियां भी यहांपर प्रचारित हो जन्ता के बीच में किस तरह से आप कहुचान कि अनिर्वाचन आयोग के निर्देश है कि किसी भी राजनेटिक दल को कोई सभा करनी होगी या बैनर पोस्टर्स लगाने होगी उसकी पूर में अनुमती लेनी पड़ेगी और उसके बाद ही हम उसको प्रचारिक कर पाएंगे जी विजाजी आप सही बोल रहे हैं लेकिन रीवा में बड़े नेताओं के आघमन को लेकर अभी उतनी व्यवस्थाएं नहीं है उदाना के लिए आपका एयर इस्टिप जो है पूरी तरह से सक्षम है और कोई अव्यवस्था नहीं होने पाई रीवा सहर में एक और बड़ी समस्या है अगर यहां पर कोई आम सभा होती है तो कोई ग्राउंड नहीं ऐसी इस्थित में अब क्या रुप होगा प्रसासन का कि वो ग्राउंड कहां का इस्तमाल करें और आम स सब्सक्राइब हो रहे हैं इती प्रेस कॉन्फेंस में भी कई वो ने सवार उठाया था उन्होंने बताया कि रीवा में जो राजनायतिक दलों के बड़े काक्राम होंगे उनको पहले से अनुमत लेनी होगी और उसके लिए एक स्थाल चैनित किया गया है ऐसर ग्राउंड म नहीं बड़े नेताओं कि समावंगी रीवा में और कहीं कोई जगे बची नहीं है अजय जी आपके विकास के मुद्दे का होंगे रीवा सहर में चारों तरफ जिस तरह से विकास की दिख रही है चेत्री मंत्री यहां पर कई सारे वादे कर रहेंगी काफी विकास हुआ है जी मैं आप से बताना चालूँगा 15 साल में भात्वा कि सब्कार रही केबल विकास की बात करती है लेकिन क्या बड़ी-बड़ी बिलिगे वाला लेने से रोड नाली बना लेने से विकास हुआ तर आप अभी बहुत ऐसे बॉनले पड़े हैं इसमें बड़े-बड़े गड जबूर है यह निकास करते हैं मैं तो नित्रमस्ता के 15 साड़ में विकास हुआ है निकास को नहीं कहते हैं आप देखें अभी उसमें भी कई जगा है अपने खास्टों मना के टेंडर दिये गाए अब यह आप देखें हो के तो चार दिन के अंदर पठीस करूर पाई की टे के हम पर विकास कारियों की रूप रिखाते की गई क्या लगता है कि यह सब चुनाओं को देखकर किया गया देखिए मद्यप्रदेश में सिराज सिंग चौहान और पूरी उनकी टीम को यह मालूम था कि आचार समीता चार से पांच ताही के आसपास लग जाए तो सरकार न सिलान्यास इनका दौर चलता रहा अभी आपने देखा होगा आपने खुद भी कम्रेज किया है बिजय जी कि रीवा सहर की बात अगर करें तो रीवा सहर में अपने उत्यों मंत्री जिन लगाता कई बड़े सिलान्यास किये हैं अच्छी बात है विकास के लिए तत्पर है लेकिन अगर यही सिलान्यास च्छे मेहने पहले होता तो निस्चित तोर पर अच्छा होता यह तो ऐसा लगने लगा है जैसे लोगों को नुभाने के लिए आकरसित करने के लिए और अपना बोट बैक बनाने के लिए भाती जनता पार्टी ने होड़सी लगा गी है जिए बेल्कुल पच्मठा का विकास का रहा हो उसकी रूप रिखा तैकी गई हो या अगर हम चिरहुला मंदिर की बात करें तो वहां भी भूम पूजन किया गया जो एक कार्योजना निभनिया पुल की बात हो या जो नदी के उसमें इस्ट्रीम लाइव चलाने की बात हो तो यह कार्योजना काफी पहले बन चुकी थी अगर चार महीं ने पहले हो जाता तो और जादा होता कि सबका साथ सबका विकास हो रहा है लेकिन यह तकालिक रूप से दो लोकार कौन से लानियास का दौर चला तो लोगों कोई ररूप लगा ही कहीं ने कहीं इसमें है किस तरह से विकास होना चाहिए आप क्या मांंते हैं ठीकिड का सबका सतों हो अपना हो इसलिए मैं है कि विकास होना चाहिए जिससे आम पब्लिक खुश है और सबीड को काम करने का उसर मिले यहां ठोड़ी इसतरद दिल जले लिए अपने अदम को फाजा किने में आपको कम गा यह बताइए 15 साल पहली भी आप इमामें थे तब भी आपकी साल प्राइक के बात मुझे मैं तो सवाहते हुआि तक आपई निकम प्रणाश के विकास के बात ब घ्र ten ये फेल्क जैसा कि अभी आप देख रहे हैं कि नगर निकम ने。 वाइपलाइने मुहले में बिशा के रखी हैं और RCC सड़क भी कई मुहलों में हो चुकी है साथ में ओबर ब्रीज रिवा जैसे सहर पर बन गया और नहां एक ओबर ब्रीज बनने जा रहा है सुपर इस पसलिटी हॉस्पिटल भी बन गया है अब ही और क्या विकास की जरूरत है हाँ पर जो पूरा चलिए है अप दिखेंगे मुझी ने कहा था कि हम जो करो लोगों को नौपरी देंगे इतना लोगों को नौपरी मिली तो उलाद मामा किसानों को बड़े हो गंते हैं लेकिन किसानों साथ इतना बड़ा आपने देखा मंचोर में 10-15 लोग वहां भूनी खांटे मल लाइचे हाँ अब अगले यादो रस्त्री अधा जीना महां पर दोदो लाग उता है उनको ले आप में देखा कि वोट बनाई हो मुझे भारत वों सा कभी नहीं मली दी लेकिन लोग आप कहते हैं विकास के नाम से लोगा वोट नहीं किये हैं उनको तकी इतना देखा विकास उंटर प्रदेश को अभी भी नहीं हुआ क्या लगता है कि अजय जी इस तरह से कह रहा है कि यूपी में विकास हुआ और पब्लिक ने उसको नजर अंदाज कर दिया मज़ प्रदेश में 15 सालों से जो विकास की जंगा बह रही है क्या वही वक्त फिर आ गया है जो मज़ प्रदेश में यूपी की तरज पर होगा अजय जी की वादसे में विल्कुल एक मुद्धे के पुरी तरह से सहमत हो दिखिए यहां पर सिमेट फैक्टिया लगी एस्थानी रोजगार उसमें जो एमोई हुआ है विजय जी गौवर्मेंट का और जो उद्योपतियों का एमोई होता है उसमें 60 परसेंट एस्थानी विरुजगारों को ही रोजगा देगे लेकिन इस मुद्धे पर आजय जी की बात सही है जैसे अभी आपका सोलर प्रांट लग रहा है तो विरुजगारी की बात तो बिरीवा का एक तपका लगातार शूरत बेंगलोर नासिक बुंबई में नौपरी करने जा रहा है अगर उनको करते वहां लेबर का पामी है अगर लेकिन उनको यहीं प्रांट में नौपरी मिल जाए तो उतने दूर पेचारे क्यों जाएंगे पहली चीज और दूसरी चीज लगातार दावे हुए हैं विरुजगारी खतम करने के लिए लेकिन मैं एक पत्रकार के नाते ज सब्सक्राइब करते हैं मंभाई कितरा बाते हैं हमारे बद्ध प्रदेश में मैं भी उच्छर चाहूंगा हमारे स्थानी मंत्री है उन्होंने 15 साल में क्या कभी किसी बड़े उध्यों को नगाने का प्राश किया कभी अपार के बला एक सोड़ा प्रांट वच्छा उस्व आपकी पारटी है इस मुद्ध भाई शुममामी पर विचायत हारा है और हम लोग हमेशा हा बीचायत हारा है इसमे रड़ते रहे किसान और सस्रूंक ओंक किसनों की तरह से बनेंगे देखिए बर्तमान में बिंद छेत्र का किसान पिछले तीन सालों से सूखे से यूज रहा है सरकार वाइदर कर रही है लेकिन किसानों की स्थितिया गाउं में जाकर देखिए इसके बारे में अजय जी को ज़्यादा मालूल होगा तकि ग्रामिक शेत्र में इनका आवागमन ज़्यादा रहता है लेकिन जो हमने देखा है किसानों को खाद की गारंटी गवर्मेंट ले रही कि हम खाद आपको सहकारी समिक्तियों से उपलब्द कराएगे लेकिन आज देख लिए सहकारी समिक्तियों में खाद उपलब्द नहीं है दूसरी चीज़ नहरों का पानी नहरों का पानी कुछ हिलाप में मिल रहा है ये बात सही है लेकिन अंदर के हिस्सों में बिलकुल पूरी तरह से सुखा पढ़ा हुआ है वे मख़े में चले जाई है जमीन बंजर पढ़ी हूई है इसके लिए सरकात कदत भी वात है और निश्चित तोर पे किसानों में आक्रोज है एगा को लेकर और इसका ज्याता ऑषर भाती घलता पार्टी के नेताओं पर ही सिधाओं बाक्षिक लगता है जी बिल्कुल एक तरफ किसानों को गोली तो दूसरी तरफ किसानों को माकान गूल सोनेगे जिए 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 बिल्कुल रही है इक सानव के वागा चाहिए जारा है अवर सभी आपको आपना धंदा थोड़कर किसान खेजी छोड़के दूसरे उप्द्धयों कि तरह गानने को मन्हों हो गाए किसानत साच रावा हो रहा उनको समय पर भीज नहीं मिल पाता है इसे इसे जिए जारता की नाम से लेकिन अजय जी ने एक युजना तो अच्छी चला युजना के नाम पर लगभग इमा दी लेके लगभग το 3,000 3,000 श्याव तरी मिलना है इसमें भी कुछ ना कृतु हैं आपका आपक नहीं की थारिक के नहीं है इसे क्लिए लिए अप इसके फिसको मालेगेया आप अ सरकार को दोसी मानेंगे पूरी तर ऐसे बिल्कुल पर उनी कंचारी तो इसकता आते हैं तो पुल मिलाकर पधान मंत्री आवास से उजना सफल नहीं हो पारे है लिवा जिले में पूरे भारत की बात करा हूँ मैं तो सब भी जिले में भारे स्टेटों के लिए है वहां कि इस अगली की समस्या है जिसको लेकर कई पिसानों ने अपनी आत्म हत्याएं कर ली है और अब ऐसे में मतदाताओं को लुखाने के लिए वही नेता जो वर्सों तक उनसे दूर रहे अब उनकी चौकट में जा रहे इस चर्चा को यहीं पर विराम देते हैं अगली चर्चा के लिए नए मुद्दे के साथ फिर आपके बीच हाजिर होंगे तब तक के लिए नमस्कार नमस्कार